नमस्काल प्रेमित्रोम, मैं य्टिशमारस जयम इंकिटेश जी सा भीत्य। योतिशंकला कवा जागे बढ़ाते हुए। मेरे प्रेमित्रोम आज हम बात करेंगे कण्या राशी वालों की विसे में और कण्या लगन से में। यदि आपके कुंडली में या आपका कन्या लगन है या कन्या रासी है आज हम बताने चलेंगे कि आपके कुंडली में कभ ऐसा समय आता है कि बुन-देश-मि eshiरा करता है यहाद हम वेबसेट आहिए कि आज का पिजिन पार आपढ़ते है जो हुआ कि आज का जो हमाँच योगा आठाइक नहीं बीचन में बताने चले में चलिब करें जित मेरा वीडियो आपको अच्छा लगें अच्छ लयके आगे बढ़ते हैं आज का जो बूख के पीशा है कि कन्या राशी कन्या लगने वालों का विदेश योग का बनता है कुंड़ी में पर पहला चीज क्या देखना है आप अपने कुंड़ी देखिए अगर पहले भाव में प्रथम घर में इच्छा अंक लिखा हुए तो समझे आप का जो है कते लोगनी की कुंड़ी अ के कहले हुए मैं जेख़र आपके लोगने की बात चन्रमा राशी कर्या वालों हुंगे दुंसरे थे आपको कुंड़ा का वारभाव है मतली का बात निकांजा मतले लुग प्रख्षान पर रागल राख्षान स्वामी बुद्ध है तो चन्द्रमाइ तो है तो निया समय लेज़ें कि जिनका कन्या लगन वहोगा उनकी विश्व में बदाना चला हूँ बिदेश योग का बनता है तो कुछ यहां में नियम लिखा हूं कि बिदेश यात्रा कब अपके जीवन जिनका कंड्या लगम होगा उनकी जीवन का प्राप्त होता है पहला नियम यानि लगनेश भाद्येश और द्वादेश यानि पहला नौवागर और बरावगर यह आपस पर यानि आपस में इनके घरम बैटे हो इसे मानने लगनेश भादेश भादेश बाना करके संबना करी साथ बैठेए हो कहीं बैठेए अधबुत जो है बिरिश योग बनता है पहला नियम यहां मैं देखूंगा आपको संधाने के लिए लगनेश भादेश द्वादेश कै लगनेश प्रत्म भाफ लगनेश काते हैं अनो भादेश मनें बहल से निगा गया है इसकी स्वामी हो गई शुक्र कि अब नहीं देखें बैश इस व्हें द्वी घरम इंगें है पांच यानि शेंग रासत्त स्वामी हो गई शूरिय और लगनिश्क एच्छा एक सब्सक्रता समलीजिए कि बुद्ध और शूर्य और शुक्र ये आपस में परिवर्तन हो या युकि बना कि एक साथ कहीं बैच्च हो फिर इस बतादे रहाओं मालेजिए कंड्या लें पूलिया है बुद्ध माले यहां के बैच्च हो और सुक्र सब्सक्राइब्यों माले यहां के बैट गए और सुक्र और सुट हरे सब्सक्रीश में दुस्रा नियम लगनेश्च्छा कनेश्टाइब हुद्ध ऑर शुक्रण सायओ हो इस वहां करेंई जहींकि पेहला नियाल नियाम अस्थान परिवरतन हो तो विदेश योग प्रवल बनता है और आपका शुक्र अस्थान परिवतन के सुखर का अब दूधी भव में क्या है लगन का इस बट बनेगा तो यह जपर जस्त बुद्दिष बनेगा कब जब जा सुक्र इस जायगा आपना नाम रोशन करेंगा तीसरा नियम सूर्य लग्ण में हो और नवम दादस भाव में शुब क्रहों की दिश्टी हो कि यह प्रभल जो है विदेश बनता है सूर्य लग्ण में सहता समझेंगे और नौम और दादस भाव में सुब दिश्टी हो सूर्य मां ने कहां यहां अगर यह सूर्य आपकी कन्याल लग्ण में बैठा है और नौम मैंने बाता भाग भाओ को नौम करते हैं और इसे दिश्टी को बहanda है कोई शूबकरा की दiously कोले शूबकरा कोने चंदरमा बैठाइब काफी कetus करता है अवसी की वारे आतरहे बार शुखता टाए करता हो या यूति बना के बैठा हो तो प्रफल बिदेश्य बनता है यहां देखेंगे लगनेश जो है यहां में सूत्र के अगर लगनेश द्वादस भाव करते हैं लगनेश चेह यहां के बैठा हो और यांगेश स् चेए स्वम्य द्वादस प्रफल चेहां के बहुड्यक तो सब्सक्राइब करता है अपना नाम रोशन कड़ता है अच्वानियम कि चतुरुथेस द्वादस गाउं में हो परिवाटतन योग करके हो या यूती बना के बैटा हो तो जब अध्यस यू बनता है चतुरुथेस कैसे देखेंगे सब्सके सब्सक्राइब करते हैं यह बैटा हो यहां बैठाओ औरचर्ण पर्णूरी बैठाओं सब्सक्राइब करता हो और में चाहिए बैठाओ ऌहां बैठाओ नतो मल tart podia हो इसे देखेंupa सब्सक्राइब करते हैं लगनेश भाग्यभाव में हो और भाग्यभाव का स्वामी लगन में हो यह प्रभल विदेश्व बनता है यहां देखेंगे लगनेश भाग्यभाव महिरी बुद्ध आ सब्सक्राइब करें भाग्यभाव सब्सक्राइब करते हैं लगनेश चत्रोथेस्व भाग्यभाव में हो और 12 भाव का स्वामी शूरी है एक चार आठ नव दस वहां को बैठा हो तो अवश्य लक्ति बिनेश यात्रा करता है सुत्रस यहां देखेंगे कि लगनेश चतुर्थेस देखें लगनेश यह हो गया चतुर्थेस क्या हो गया गुरू हो गया बुद्ध और गुरू कहा जाक बता हुँ यह चतुर्थेस बैठा हो या अस्टण भाव अस्टंघर घाव या तो भागी भाव मेठा हो तना वह यहां बैठा हो यह यह बएठा किस प्रकल जो हैं ब्थेस बनता है सब्सक्राइब नाम रोशन करता है बहुत जीवन में प्रोथ करता है प्रतमेश पंचमेश भाव के श्वामी बाराएं बहुत बहुत आगे बढ़ता है अगे प्रतमेश और उद्यश और पंचमेश प्रतमेश क्या है बुद्ध है तो दीश क्या है शुक्र और दीखना है जर्टाओं की बातएं की बात में बूद्ध के बात तुधियश पंचिमेश मने लगनेश तुधियश पंचिमेश कहां बैठाओ। दौधाध बहुत हैं बहुत नाम्रुचन करता है। बोट पर जाता है और जीवन परियत वहां कर्था बहुत आगे पढ़ता लगता है न्यों नवानियम कि यायनि आइनद ह् लागनेश के दी वह रही पहरी चान्द्रमा एक शाथ चान्द्रमा के 12 हो पर 15 सूर्या दस नंछ जीवन में प्राप हो प्रफम भाव यहां दितेंगे यह प्रफम भाव हो गया और यह पंचर भाव हो गया और यह दौद्ध हो गया आपके कञ्चन लगें के बाद लग कोनली होगा तो बुद्ध और शनी और सुरी ये एक सार बैठ करके मानिव आपके सब्सक्राइब करेगा नाम करेगा पढ़ाई करेगा सब कुछ सुप्राइब को जीवन में अवश्य प्राइब होगा प्रतमेश और ब्याईश भाव के श्वामी अगर आपके शुक्र बैठा हो या माले शुक्र बैठा हो या सुर्य बैठा हो तो यह प्रवल जो है विदीश बनेगा आपके अवश्य नाम रुसंतने में अब शिक्रोत करेगा आगे बढ़ेगा बारावानियम बारावे भाव में रावु शुर्य शुक्र शनी मंगल चंद्रमा स्क्रता स्वलिजी चोंकि यह जो होते हैं यह विदेश के कारग्रमत आएंगे जिसी देखा जाए रावु अगर यहां बैठा हो तो प्रवल विद शुर्य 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 शु लुए आपकुनली में में राहु शुरु शुक्र शरी मंगर जिर्णाईंगें से कुई भी विद्याथ आवश्य करता है अपना नाम रोषर करता है तिरावानियम लगनेश पंचमेश और भागेश भाव के स्वामी लगन में हो शाट में सूरी और तो इस तकिर यजे बोलते हैं त्रिकोन ज histories त्रिकोन कहते हैं तो लगनेश पंचमेश नमेश कहां बैठा हो इनके शामी लगन में हो अब सर्ता सह सम्झेगे एक पांच नव इसे बैठा है लगने स्वंह यहां बैठा हो अगर सुख अगर आगर यहां बैठा है तो यह चुछ लगता है यानि लगने स्पश्ण मेष साथ यहां बैठा हो चाहिए गोषी यहां अधिवत नावरोचन करता है चोदावनियम जो कि मैं हर वीडियों बताता हूं लगनेश श्रूम श्रूम जाके बैटा हो तो विक्ति आवस जन्म भूमी से दूर जाता है अपना नावरोचन करता है अगर मानेश पिदेश नहीं जाना आए अपने देश में भी आए तो अप अपने जन्ग भूमी अस्तान से भालत मेरेगा पर दूर जाएगा अवस जाएगा और जीवन आवस जाएगा और जीवन जाएगा से ग्रोथ होगा आज हमने बताया कि आपका कण्या नियासी है और ये सूत्र ये नियम आपके पुर्णिम लग रहा है पर आपका ब्रूथ नहीं हो पार आपका भागुद्धे नहीं हो पार सबसें पड़िया करिए भागेश लगनेश और पंचमेश इसको मजबूत करिए उसके लगनेश व्यक्ति श्वयम है और ये भाग भाव है क्योंकि भागी में होगा तो मिलेगा उसके लिए कर्म करना पड़ेगा तो वागेश्का है दो अनकली के स्वामेश होगे सुक्र आप्सुक्र का मंद्र जाब कराएं 20,000 मंद्र जाब कराएं और इसके बात भूद चावल हो गया चाहर हो गया खीर हो गया सफे दवस्थ क्या है सब्सक्राइब तो सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब कर सकते हैं या तो आप अकेला ओपल डामेंड पहेंड लेकिन यह कब अपने मंस नहीं पन मांग दीजे आपका पंचमेश और लगनेश यह अपने नीज होगी नहीं करना अपनी दीखा करके तो ही रत्न धान करें और इनका निदान कर सकते हैं आप सब्सक्राइब कर सकते हैं हवन कर सकते हैं इनका दान कर सकते हैं इससी आपका प्रवल योग बनेगा प्रिए वीडियो आपको अच्छा अवेश लाइक पर सब्सक्राइब करें अगले अबस्तों फिर मिनते हैं नमस्का हुआ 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 है